बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे व्यूअर्स, ऑयल बहुत महंगा हो चुका है, बगैर ऑयल के आज हम ये कबाब बनाएंगे। लेकिन यहाँ पे मसला आपको ये आएगा, ऑयल के बगैर इसका टेस्ट नहीं निकल पाएगा, कच्चापन इसके अंदर रहेगा। तो उसके लिए मैं आपके लिए कुछ स्पेशल टेक्निक्स लेके आया हूँ कि अगर आप उनको फॉलो करेंगे तो यकीन करें ऑयल में बने हुए कबाब से ज़्यादा मज़े के कबाब ये बनेंगे। और साथ ही साथ जो वेट लॉस करना चाहते हैं उनके लिए तो एक तोहफ़ा है। Recipe बहुत आसान है, बस आपने Recipe को देखना है एंड तक। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे सबसे अहम चीज़, दाल आपने कोशिश करनी है मोटे वाली लें, ठीक है। मोटे वाली जो दाल होती है उसका फ्लेवर यहाँ पे ज़्यादा आएगा, ठीक है। तो जब भी आपने दाल लेना है, दाल को लेना है, एक दफ़ा उसको अच्छे से चुन लेना है, कहीं कोई इम्प्योरिटी तो नहीं है इसके अंदर, ठीक है, कोई जो स्टोन वगैरह होते हैं, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे मैं आपको चीज़ दिखाता हूँ, आप बिल्कुल हैरान रह जाएंगे। अक्सर लोग जो दाल को यूज़ करते हैं उसको बहुत अच्छे से नहीं धोते। अब देखिएगा, जब हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे तो कितनी ज़्यादा डस्ट, कितना ज़्यादा इसके अंदर आपको मट्टी मिलेगी, ठीक है। तो अच्छी तरह से हमने इसको धोना है और आप देखिएगा दाल बहुत ज़्यादा यहाँ पे मैली होगी, ठीक हो गया। तो बहुत प्रोसेस, अहम प्रोसेस है, ये आपने करना ही करना है, ठीक है। ये देखें कितनी ज़्यादा मैल निकली है इसमें से और बहुत सारे केमिकल्स भी इनको लगे होते हैं। चलें जी, यहाँ पे देख लें हमने अच्छे से धो लिया। अब अहम काम ये कि आपने ये पानी निकाल के दाल को सुखा लेना अच्छे से, ठीक है। हमें बिल्कुल ड्राई साफ़ सुथरी दाल चाहिए। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, टेस्ट को डिवेल्प करने के लिए कच्ची दाल बिल्कुल भी हमने यूज़ नहीं करनी, ठीक है। दाल को यहाँ पे हमने रोस्ट करना है बग़ैर कोई चीज़ ऐड किए हुए। तो हाई फ्लेम के ऊपर आपने इस दाल को पकाना है। याद रखिएगा दाल बिल्कुल ड्राई होनी चाहिए और जैसे आप इसको पकाते जाएंगे चम्मच हिलाते जाना है और ये आहिस्ता आहिस्ता ना ये कुरकुरी होती जाएगी, मतलब कि रोस्ट हो जाएगी और बहुत ही मज़ेदार सी हो जाएगी। ये देखें वाइट सा कलर इसका हो जाएगा, ठीक हो गया। तो यहाँ पे दाल का टेस्ट बहुत शानदार हो जाता है। यहाँ पे आपने फ्लेम को ऑफ कर लेना है और इसको अच्छी तरह आपने पीस लेना है बिल्कुल। ये देखें बहुत आसानी से हो गया। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पे खूबसूरत सा बॉल लेंगे और ये दाल, भुनी हुई दाल, इसको हम यहाँ पे पाउडर की फॉर्म में ले आएंगे। यहाँ पे प्याज इसमें जाएगा तीन से चार टेबलस्पून बारीक कटा हुआ आपने प्याज लेना है। चलें जी, अगली चीज़ है हमारे पास हरी मिर्चें, ठीक है, बिल्कुल बारीक चॉप हरी मिर्चें तीन से चार अदद लीजिएगा और साथ ही इसमें हम कर देंगे धनिया ऐड दो से तीन टेबल स्पून। अच्छा, अब टेस्ट को डिवेल्प करने के लिए, क्योंकि इसका टेस्ट जो है दाल का थोड़ा सा लाइट होता है, पुदीने का आपने इस्तेमाल करना है, ठीक है। पुदीना जब आप कबाब खाएंगे तो आपके मुंह में आएगा ना तो बहुत ही आपको अच्छा फील देगा, बहुत ही एक यूनिक सा टेस्ट होगा। आलू है हमारे पास बॉयल आलू, यहाँ पे आपने जो मीडियम साइज़ के हैं दो से तीन बॉयल करके इसके ऊपर इस तरह से ग्रेट कर देना है, ठीक है। आलू क्यों यूज़ कर रहे हैं? आलू इसलिए क्योंकि हमें इस कबाब के अंदर सॉफ्टनेस भी चाहिए।
डेढ़ टीस्पून नमक इसमें ऐड कर देंगे, लाल मिर्च का पाउडर दो टीस्पून ऐड करेंगे, हमारा जो मटेरियल है वो ज़्यादा है। हल्दी हाफ़ टी स्पून काफ़ी होगी इसके अंदर। और ये है हमारे पास ज़ीरा हाफ़ टी स्पून ऐड कर देंगे। ये है काली मिर्च वन फोर्थ टी स्पून ताकि थोड़ा सा करारा कबाब बने। और अगली चीज़ है हमारे पास चाट मसाला हाफ़ टी स्पून ऐड कर देंगे। खुश धनिया पाउडर जो है वो डेढ़ टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे। अब यहाँ पे आप याद रखिएगा आलू हमारे डन है, जो ये इसके अंदर बेसन है वो भी हमने यानी कि जो दाल है रोस्टेड वो भी डन है। तो आपने अच्छे से इसको मिक्स करना। अब इसके अंदर कोई कच्चापन नहीं रह गया, ठीक है। थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर देंगे। क्यों? क्योंकि आपको पता है जो दाल इसके अंदर हमने ऐड की है पाउडर की फॉर्म में वो पानी पिएगी, ठीक है। आलू के साथ साथ और भी पानी चाहिए होगा। फाइनली आपके पास जो टच है ना वो इस तरह का आना चाहिए मटेरियल का, ये देखें बिल्कुल सॉफ्ट सा। तो इसके लिए आपको पानी भी इसमें ऐड करना पड़ेगा। अगर ये सारे प्रोसेस हम ना करते तो without oil हमारा टेस्ट डिवेल्प नहीं होना था। ठीक हो गया। चलें जी अब चलते हैं अगली तरफ। तो ये लें जी, यहाँ पे हमने खूबसूरत से कबाब बना लिए। ख्याल आपने इस चीज़ का रखना है कि ये गोल नहीं होने चाहिए, स्पाट होने चाहिए, ठीक है, बिल्कुल सीधे होने चाहिए। अगर गोल हुए तो फिर वो फाइनल लुक अच्छी नहीं आएगी। चलें जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खूबसूरत सा पैन लेंगे, आप तवा ले लें, नॉन स्टिक हो या नॉन स्टिक ना भी हो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मीडियम टू हाई फ्लेम के ऊपर हम इसको पकाएंगे, ठीक है। ये जलेंगे नहीं जल्दी, ईजिली आप इनको पका सकते हैं। और उसके बाद बहुत ही एहतियात से आप इसको पलटे देखिएगा, खूबसूरत कलर आएगा। अब देखें आप ये भी कह सकते हैं कि नॉर्मली भी ये कबाब बन सकते थे, लेकिन फिर उसका टेस्ट नहीं आना था ऑयल के बगैर, ठीक है। इसलिए हमने दाल को रोस्टिंग का काम किया है ताकि अच्छी तरह से टेस्ट अंदर तक आए। इसी तरह से हम बाकी सारे भी जो हैं रोस्ट कर लेंगे, बहुत ही आसानी से हो जाएंगे। फाइनल लुक को मिस नहीं करना, तोड़ के अंदर से दिखाता हूँ कि ये कैसी है। चलें जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये ले जी प्लेट बनाते हैं। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बरकतें जो दूसरे हमारे हाथों में हमारे खानों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों ये देखें कोई ऑयल नहीं है। इसको डाइट वाले लोग जो वेट लॉस करना चाह रहे हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं और साथ ही साथ इसका टेस्ट अंदर तक शानदार होगा without oil. इसी तरह ऑयल फ्री Recipes के लिए, पापड़ without oil recipe के लिए और बहुत सारी वेट लॉस Recipes के लिए ijaz Ansari food secrets channel पर जाइए। दुआ में याद रखिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़। चिकन बिरयानी Recipe के लिए, चिकन पुलाव Recipe के लिए, यमी एंड टेस्टी Recipes के लिए, टेन मिनट्स Recipes के लिए, Easy Recipes के लिए हमारे वीडियो सेक्शन में जाइए।